नमश्कार मित्रो आज हम बात करेंगे सम्भिधान की भारत का सम्भिधान एक ऐसा सम्भिधान है जिसमें भारत की आत्मा परलक्षित होती है यानि उसका जो सार है जो सोल है वो इंडियन सोल है, भारती सोल है, भारती आत्मा है, कैसे, तो संविधान की जितनी भी बाते हैं, बे सब की सब भारत की संस्कृति से ली गई है, भारत के जो संस्कृतिक मूल्य है, हमारी जो परंपराएं है, हमारा जो दर्शन है, हमारा जो विचार है, वो सब इस संविध संविधान हमारे लिए बहुत महत्पूर्ण हो जाता है हमारे संविधान की खूपसूर्ती को आपको देखना है तो आप उसकी जो मूल पुस्तक है उसको जरूर देखिए उसमें राम कृष्ण बुद्ध से जुड़े हुए चित्र हैं जानकारी है सुन्दर चित्र हैं और चित्र प्रेड़ना देने का काम करते हैं और यह चित्र ऐसे ही नहीं लिए गए इन चित्रों के पीछे विचार है एक दर्शन है संविधान का प्रतेक अध्यायक जहां से प्रारंब होता है वहां उस अध्यायक की विशेवस्तू को रेखांकित करने वाला और उस केतन में के आचारे थे प्रधानमंत्री पंडे जवालल नहरू ने उनसे आग्रे किया कि संविधान की इस प्रती को थोड़ा सा आप सुसजित कर दीजे तो नंदनाल बॉस अपने शिश्यों के साथ गए और उन्होंने संविधान के लिए कुल 22 जो है चित्र बनाए और इ क्विधा को दania के लिए इंड़िज वैली सीवाहाहं को दिखाई देता है बाट वन में पारट टू में हमको वैदीक आश्रम दिखाई दिखाई दिता है वैदीक आश्रम का चित्र है और आश्रम यस भारती संस्कृति का केंद्र है हमने अपने पूरे जीवन को चार सुन्सकृति में भारती सुन्सकृति में क्या महत्त वै तो और आसरम गुरुकुल के सिक्षा के केंद्र भी थे ज्यान के केंद्र समाज को दिशा देने वाले जहां से मूल निकलते थे वैसे तो आसरम का जो चित्र है वो अध्याय दो पर है उसके बाद अध्याय तीन होता है भगवान राम के चित्र के साथ जिसमें वो लंका से माता स्वीता को लेकर के लक्षमन के साथ पुस्पक मिमान से लोट रहे हैं तो राम का जीवन राम के मूल्य ये संस्कृति के आधार मूल्य है भारत के लिए राम का क्या महत्व यह हम से जानते हैं चौथे अध ऐसा सुंदर चित्र उसका दर्शन वो हमको अध्यायाचार्म दिखाई देता है फिर हमको आगे चलते हैं तो महावीर जी का जीवन का संदेश देता हूओ एक चित्र मिलता है भगवाण बुध पाँचवे अध्यायाँ में भगवाण बुद्ध का चित्र और यह चित्र जो है जहां वह अपने शिष्यों को व्देश दे रहे हैं। धर्म प्रवर्तक का चित्र ये परतीत होता है, वहीं का ये चित्र है। उसी प्रसंग का चित्र है जहां से भगवान गुद्थ का संदेश लेकर के उनके शिष्य पूरी दुनिया में निकले तो पांच वे अध्याय में ये चित्र हमको दिखाई देता है फिर आसोग के जीवन का चित्र है कैसे आसोग भवान बुंत के संदेश को दुनिया में लेकर के गए इस बात क्या वो प्रतीक है गुप्तकाल के जो चित्रगारी है वो हमको दिखाई देती है फिर विक्रमादित्य का दरवार उनको दिखाई देता है महाराज विक्रमादित्य के शाषन व्यस्था कैसी है क्या थी यह हम सब जानते हैं आदर शाषन व्यस्था के रूप में महाराज विक्रमादित्य के दरवार का चित्र है इसमें सामिल दिखाई देता है फिर नालंदा विश्विध्याले उसका भी चित्र है दुनिया जहां सीखने आती थी जहां पढ़ने आती थी भारत विश्व गुरु था इस बात का संदेश स्री चित्र देता है जहां दुनिया वर की लोग पढ़ने आते थे भगवान नटराज का चित्र हमको दिखाई देते हैं भारत के महापुसों के चित्र दिखाई देते हैं तो कुल मिला करके जब हम संभिधान के इस रूप को देखते हैं इस रूप में संभिधान को देखते हैं अपने तो हमको ध्यान आता है कि कैसे हमारे संभिधान निर्माताओं ने संभिधान को भारती म को करता है उसी की संस्कृति को आपनी लेकर चाहिए यानि हमारे संस्कृते मूल्यों का प्रकास उनको हमारे संभिधान में दिखाई जेता है इसलिए भारत के प्रतेक नागरित को अपने संभिधान का पूर्था पालन करना चाहिए उसका सम्मान करना चाहिए हमने हमारी नीती ने भी जब संविधान को बनाया तो उन्होंने संविधान को लागू ने किया बलकि आत्मार पिक किया ये सुंदर बात भी भारती सुन्सकृती का धुरू तक है कि हम अपने कानून को अपने जीवन पदती को आत्मार पिक कर रहे हैं अपने उपर लागू नहीं कर रह है कि भारत के संभिधान में राम, कृष्ण, बुद्ध इनके संदेश है, इनके चित्र है, इनका जीवन दर्शन है और उनिके जीवन दर्शन के जो मूल है, भारती सुन्सक्ति के मूल है, वो हमको संभिधान में लिखाएगे, तो फिर किसी और इशे पे चर्चा करेंगे, अभी आपसे विदा लेता हूँ, जय हैंज, जय भारत!